हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का नए साल की धेर सारी सुपकामनाओं के साथ एंजल गार्डन में दोस्तों आपकी लाइफ में भी इसी तरह फूलों की तरह रंग भी रंगे फूलों की तरह आपकी लाइफ भी रंग भी रंगी हो बहुत सारी धेर सारी खुशियां आईए दोस्तों आज मैं दिखाती हूं कि मैं नरसरी गई थी और वहां पे देखे कितने प्यारे-प्यारे से यह देखे जर्वेरा कि कितने सारे फूल खिले हूँ यह है यहां पर बहुत कौसली हैं बहुत महिंगे दे रहे थैं और यहां पे पौदे के दाम कुछ हाई हैं इसलिए मैं यहां से बहुत कमी पौदे ले जाती हूँ और बहुत बारगिनिंग करनी पड़ती है पर यहां पर पौदे बहुत सारे हैं और बहुत सुन्दर सुन्दर है तो आप देख सकते हैं यहां पर बहुत सारे गुढ़ल के भी हैं जो कि मैं यहीं से लेके गई हूँ सारे गुढल और लगभग ऐसे सभी तरह के पौदे यहां मिल जाते हैं बट बहुत बारगिनिंग करनी पड़ती है तो यह देखिए जर्वेरा के तो बहुत सुन्दर सुन्दर कलर थे और मेरा बहुत मन कर रहा था कि मैं लूँ पर यह दाम कमी नहीं कर रहे तो तो मैं सोची जोड़ों मैं नहीं लेती हूँ वैसे भी मेरे बलकिनी में अभी जगह भी नहीं है और धूप भी नहीं आ रही है और मैं गार्डिनिंग भी थोड़ा कम कर पा रही हूँ तो ये देखिए दोस्तों कितने प्यारे प्यारे गुलाब भी हैं तो इसमें से कुछ गुलाब तो मैं लेके गई हूँ जो कि मैं वीडियो में भी डाली हूँ किसकी वीडियो होगी मेरे चैनल पर आप देख सकते हैं और यह देखिए फाइकस जो की फाइकस तो मेरे पास भी है अभी और ये गुलाब के बहुत प्यारे प्यारे से कलर हैं तो दोस्तों मैं सोची आज में एक वीडियो बनाती हूं कि मैं यही से पौदे लेके जाती हूं और ये देखिए कितने सुन्दा सुन्दा कलर है और लग बग या सभी तरह के पौदे मिल जाते हैं ये हैं औरेंज छोटे वाले जो औरेंज जाते हैं वो हैं आप इसे नीमू भी बोल सकते हैं पर ये औरेंज कलर के होते हैं तो औरेंज ही होंगे और ये देखें गेंदे पे कितने सारे फूल आये हुए हैं और ये मैं अपने घर पे खरीद के लाई थी तो ये हो चुके हैं कम से कम 15 दिन हो गया हुए ये मैं अपने घर पे लाके लगाई हूँ ये जाफरी गेंदा है और इसी में मैं दो पिटूनिया के वे पौदे लगाई हूं जो की एक साथ सब मैंने लगा दिया है क्योंकि ये बास्केर थोड़ी से बड़ी है तो मैं सोचे चलो एक में ही लगा देती हूं तो इसमें बहुत सारी कलिया आई हूई या भी और मैं इस बार ठंट के पौदे बहुत कम लगाई हूं क्योंकि महनत बहुत हो जाती है और टाइम भी नहीं मिल पा रहा है वीडियो भी मैं नहीं डाल पा रही हूं आज के व तो मैं गई थी नए साल पर तो मैंने सोचा कि चलो मैं एक नरसरी के वीडियो भी बना देती हूं और मैं एक तारी को दो प्लांट भी लेके आई हूं वहां से ऐसे मैं पिटुनिया इस वर चार पौदे पहले लगा चुकी थी और मैं एक तारी को गई तो मैं दो पौदे और लेके आई हूं तो मैं दिखा रही हूं अभी कि मैं कौन कौन से लेके आई हूं तो यह देखे, यह एक मै बैगनी कलर के पिटुनिया लेके आई हूँ और एक वाइट कलर के पिटुनिया लेके आई हूँ बहुत सुन्दर लग रहे थे दोनों तो मैंने सोचा एक ही बास्केट में लगाओंगी पर नहीं हो पाया हैंगिंग बास्केट में एक ही पादे सही से लग पाते हैं दो पादे नहीं लग पाते हैं क्योंकि हैंगिंग बास्केट छोटी हो जाती है थोड़ी से नहीं तो मैं सोच के आई थी कि मैं दोनों पहुत एक साथ लगाऊंगी तो बहुत ही प्यारे लगेंगे पर नहीं हो पाया ऐसा तो देखें दोनों के कलर बहुत ही प्यारे है दोस्तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा आप सभी वीडियो देखें ऐसे ही चले जाते हैं प्लीज वीडियो लाइक जरूर करें और दोस्तों ये देखें मेरे गुड़ल पे वे कितनी प्यारे से फूल खिले हुए हैं दिखा रही हूँ ये देखें और इसमें कलिया भी अभी बहुत सारी बनी हुई है ये देखें कलिया बहुत सारी कलिया अभी भी इसमें बनी हुई इसमें तो इस बार इतने भर के पूल आए कि मैं सोची भी नहीं थी कि इस पर इतने सारे पूल आएंगे कि मैं सोची बनी हुई है